हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज रीजनिंग की वीडियो में हम देखने वाले हैं रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट, जिसमें हम देखेंगे रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनकी शॉर्ट ट्रिक। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, टॉपिक स्टडी चैनल पे मैं डेली तीन वीडियो अपलोड करता हूँ, रीजनिंग, मैथ और जीके की। इन तीनों वीडियो के टाइमिंग ये है, आप नोट कर सकते हैं या फिर नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचने स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो बहुत मोटिवेशन मिलता है, लगता है कि और अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊं, आपके लिए बहुत सारी वीडियोस बनाऊं और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आऊं। तो आप प्लीज़ इसी तरीके से सपोर्ट करते रहा करें, वीडियो को लाइक किया करें और, और भी अच्छा लगता है जब आप वीडियो को शेयर करते हैं, क्योंकि इससे दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प होती है। तो प्लीज़ वीडियो को अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं और जितने भी आपके फेसबुक ग्रुप हैं उनमें ज़रूर शेयर किया करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष से। इसमें बोला जा रहा है सभी बसें घर हैं। तो देखिए सभी बसें घर हैं, तो इसे आप वेन डायग्राम में कैसे बनाएंगे? आप एक गोला बनाएंगे, ये आपका गोला हो जाएगा बस का, और सभी बसें घर हैं तो, अ, सभी बसें घर कब होगी? जब आप ये बस वाले गोले को दूसरे गोले से कवर करेंगे और जो दूसरे वाला गोला होगा ये घर का होगा। ठीक है, ये वाली कंडीशन होगी। फिर बोला जा रहा है सभी घर झीलें हैं, तो ये आपका जो लास्ट वाला गोला था ऊपर वाला ये घर का था। अब सभी घर झीलें बता दें तो इसका मतलब इसके ऊपर को एक गोला और आ जाएगा और ये वाला जो गोला रहेगा ये झीले का हो जाएगा। तो सबसे पहले आपका बस, फिर उसके बाद घर और उसके बाद आपका झीलें हो गई। तो इस, अ, वेन डायग्राम को मैंने यहाँ पे बना रखा है, आप इसको अच्छे से समझ लीजिए। सबसे पहला वेन डायग्राम आपने बनाया बस का, सभी बसें आपके घर हैं तो आपने दूसरा गोला बनाया घर का, और सभी घरें झीलें हैं तो ये आपका घर का हो गया। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अभी तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को आप बीच में मत छोड़ा करें, ठीक है, पूरा एंड तक देखा करें। अब इसमें निष्कर्ष देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहला निष्कर्ष, सभी बसें झीलें हैं। तो सभी बसें झीलें देखिए दोस्तों बिल्कुल हो जाएगी, क्योंकि सभी बसें आपकी क्या है, घर है, और सभी घर आपकी झीलें हैं। तो जब घर झील के अंदर है और घर के अंदर आपकी बसें हैं तो सभी बसें झील भी हो जाएंगी। ठीक है, आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। भाई अगर सबसे बाहर वाले डायग्राम को बोला जाता है किसी भी अंदर वाले डायग्राम को कंप्लीट करके, यानी कि सभी बसें झीलें हैं तो ये भी क-, अ, राइट हो जाएगा, और सभी घर आपके झीलें हैं ये भी राइट हो जाएगा। ठीक है, तो पहले वाली आपकी कंडीशन राइट हो जाएगी। चलिए कुछ, अ, दूसरा है आपका निष्कर्ष, कुछ घर बसें हैं, तो कुछ वाली कंडीशन भी बिल्कुल सेटिस्फाई रहेगी, कुछ घर आपकी बसें हैं। अगर सभी बसें घर हैं तो कुछ तो ऑब्वियसली होगी, तो दूसरे वाला भी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, पहला भी राइट दूसरा भी राइट। तीसरा है कुछ झीलें घर हैं। देखिए कुछ वाली कंडीशन ये सारी की सारी ही आपकी सेटिस्फाई रहेगी, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा सभी में कंप्लीट का रिलेशन है। अगर सभी बसें घर हैं और सभी घर आपकी झील हैं तो कुछ वाली कंडीशन तो च-, चाहे तीनों में किसी के बीच में भी बोल दी जाए वही आपकी राइट रहेगी। तो यहाँ पे तीनों ही आपके ये निष्कर्ष राइट रहेंगे। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किसी क्वेश्चन में भी डाउट लगता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू भी आपका कथन निष्कर्ष है। हर एक टाइप के मैं दो दो क्वेश्चन कराता हुआ चलूंगा और डेली इसी तरीके से आपके प्रैक्टिस सेट आते रहेंगे। तो दूसरे क्वेश्चन में है कि कुछ पहाड़ियाँ नदियाँ हैं, तो कुछ पहाड़ियाँ आपकी नदियाँ बना लेते हैं। सबसे पहले आपने एक गोला बनाया, ये आपका पहाड़ियाँ हो गई, और कुछ पहाड़ियाँ आपकी नदियाँ हैं तो दूसरा गोला बनाया, ये नदियाँ का हो गया। और कुछ वाली कंडीशन जब भी आप हल्का सा कट लगा देते हैं किसी भी एक, अ, गोले में तो दूसरे वाले का कुछ वाली कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाता है। ठीक है, चलिए दूसरी लाइन में लिखा है कुछ नदियाँ रेगिस्तान हैं, कुछ नदियाँ रेगिस्तान हैं, तो आप इसको भी कंप्लीट कर लेंगे। कुछ नदियाँ रेगिस्तान है, यानी कि आपका जो ये नदियाँ हैं इसमें आपने हल्का सा कट लगा के दूसरा गोला बनाया, ये आपका रेगिस्तान का हो गया। तो कुछ पहाड़ियाँ आपकी नदियाँ हैं, ये वाली कंडीशन होगी, कुछ नदियाँ आपका रेगिस्तान है, ये वाली कंडीशन हो गई। अब तीसरा लाइन में क्या बोला गया है, सभी रेगिस्तान सड़कें हैं, तो सभी रेगिस्तान सड़कें कब हो जाएंगी दोस्तों, ये आपका रेगिस्तान वाला गोला था। अब सभी रेगिस्तान आपकी सड़कें हैं तो इसे आप कवर करेंगे, क्योंकि सभी के सभी रेगिस्तान सड़कें कब होंगे, जब ये सड़क वाला गोला आपका रेगिस्तान को कवर करेगा। चलिए अब देख लेते हैं इसमें निष्कर्ष क्या क्या निकले। पहला निष्कर्ष है कुछ सड़कें नदियां हैं, तो दोस्तों ऑब्वियसली कुछ नदी, कुछ नदी आपकी सड़कें हो जाएंगी, कुछ सड़कें नदियां, क्योंकि यहाँ पे देखिए नदी और सड़क के बीच में रिलेशन है, क्योंकि सड़क वाला ये गोला जो है ये नदी में को जाएगा, ठीक है, तो ये कुछ वाली कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, तो पहले वाला आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर, सॉरी निष्कर्ष टू है कुछ सड़कें पहाड़ियां हैं। देखिए सड़क और पहाड़ी के बीच में कोई रिलेशन नहीं बताया गया है। आपकी सड़क यहाँ पे है, पहाड़ियाँ यहाँ पे हैं, इनके बीच में कोई भी रिलेशन ना वेन, वेन डायग्राम में शो हो रहा है और ना ही क्वेश्चन में बोला गया है। अगर किसी के बीच में भी कोई, अ, आपका रिलेशन नहीं बताया जाता है तो वो कभी भी राइट नहीं हो सकता है। और वैसे आपका ऑप्शन थ्री है कुछ रेगिस्तान पहाड़ियाँ हैं, तो कुछ रेगिस्तान भी पहाड़ियाँ नहीं हो सकते क्योंकि रागिस-, अ, रेगिस्तान और पहाड़ियों के बीच में भी कोई रिलेशन नहीं है, तो ये भी आपका दोस्तों रॉन्ग हो जाएगा। तो ऑप्शन केवल वन ही राइट रहेगा, दोनों रॉन्ग हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे इसमें बोला गया नीचे एक पासे के विस्तार को दर्शाया गया है, बताए अक्सर बी के विपरीत क्या होगा। तो मुझे लगता है जि-, जिन्होंने भी डाइस यानी कि पासे वाली मेरी वीडियो देखी होगी तो वो इस क्वेश्चन को देखते ही बता देंगे कि इसका आंसर क्या होगा एक सेकंड में। तो प्लीज़ अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो मैंने चैप्टर वाइज चैप्टर भी सारी वीडियो अपलोड की हैं, आप playlist में जाके वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जब पासे को खोल दिया जाता है, ध्यान से सुनिएगा जि-, जिसने वीडियो नहीं देखी है, जब पासे को खोल दिया जाता है तो उसकी कंडीशन ये बताई गई है, ठीक है। उसमें पूछा बी के विपरीत क्या आएगा। दोस्तों मैंने बताया था कि जहाँ पे, अ, यानी कि बी के विपरीत पूछा तो एक छोड़ के आपको बताना है, एक छोड़ के कौन सा आएगा डी। अगर सी का विपरीत पूछा जाता तो सी में डी को छोड़ देते तो ई इसका विपरीत हो जाता।
ए का विपरीत क्या हो जाता? ए का विपरीत एफ हो जाता। तो ये वाली कंडीशन होती है दोस्तों, यानी कि जो भी आपसे पूछा जाए उसके बीच का एक छोड़ के नेक्स्ट वाला जो होगा वो उसका विपरीत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर है, नीचे एक पासे का विस्तार को दर्शाया गया है, बताएं अंक दो के विपरीत क्या होगा। दो के विपरीत पूछा गया है। अब क्या करना है, दो के बाद छोड़ देना है एक को, यानी कि चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप इसमें सेकंड भी नहीं लगाएंगे, मैंने बताया था, आप देखते हैं आंसर बताएंगे। पूछा जाता है वन का विपरीत तो वन का विपरीत आपका सिक्स हो जाता है। पूछा जाता है थ्री का विपरीत तो थ्री का विपरीत आपका फाइव हो जाता है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे ये बात नहीं है कि आपका टू का विपरीत फोर होगा। अगर फोर का विपरीत पूछा जाए तो ये टू हो जाएगा, अगर फाइव का विपरीत पूछा जाए तो इसका थ्री हो जाएगा, सिक्स का विपरीत पूछा जाए तो ये वन हो जाएगा। तो ध्यान रखिए, इसका मतलब ये नहीं कि बस टू का विपरीत फोर है, अगर टू का विपरीत फोर है तो फोर का विपरीत टू हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये भी कथन निष्कर्ष से ही है और इसमें पूछा जा रहा है। देखिए एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, रेलवे में कथन निष्कर्ष से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको हर एक वीडियो में एक दो क्वेश्चन प्रोवाइड कराता रहूं ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छे से चलती रहे। यहाँ पे कथन बोला गया, आवश्यकता के समय काम आने वाले मित्र ही सच्चे मित्र हो-, हैं, होते हैं। तो यहाँ पे आपको कथन बता दिया गया कि भाई आवश्यकता के समय जो आते हैं वो, अ, काम आते हैं वही सच्चे मित्र होते हैं। यानी कि सच्चे मित्र की डेफिनेशन क्या दी गई है, जो आवश्यकता के समय काम आते हैं वो सच्चे मित्र होते हैं। अब निष्कर्ष में क्या है, अच्छे समय में सभी मित्र होते हैं। तो दोस्तों ये कहना गलत होगा कि अच्छे समय में सभी मित्र होते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बताया गया है कि आवश्यकता के समय अच्छे, अ, जो काम आते हैं वही अच्छे मित्र होते हैं। तो अच्छे समय में सभी मित्र होते हैं ये कहना गलत हो जाएगा, तो रॉन्ग हो जाएगा ये। तो ध्यान रखिए कथन से बाहर नहीं जाना चाहिए निष्कर्ष। दूसरा है, बुरे समय में दुश्मन मित्र नहीं होते। बुरे समय में दुश्मन मित्र नहीं होते, तो इससे भाव स्पष्ट नहीं हो रहा है कि ये बोलना क्या चाह रहे हैं। बुरे समय में दुश्मन मित्र नहीं होते, हमारी जो कथन चल रहा है वो किसी और टॉपिक पे है और ये कुछ और बात कर रहा है, तो इसको भी हटा दीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कथन किसी और बारे में बात कर रहा है और आपके निष्कर्ष किसी और चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो वो कभी भी राइट नहीं हो सकते हैं। तो दोनों ही रॉन्ग रहेंगे। आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम सबसे पहले देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन में बोला क्या जा रहा है। नीचे दिए गए प्रश्नों में प्रश्न आकृति में एक पारदर्शी कागज एक नमूना आकृति के साथ दिया गया है। दी गई उत्तर आकृतियों में से वह आकृति चुनिए जो पारदर्शी कागज को बिंदुमय रेखा पर मोड़ने पर प्राप्त आकृति के समान दिखाई देगी।
देखिए यहाँ पे आपको एक कागज़ दिया गया है और उसमें ये आकृति बनाई गई है, ठीक है। बोला जा रहा है कि जो इसमें डैश डैश ये बिंदु लगे हुए हैं, इस पे अगर इसको ऐसे मोड़ दिया जाए अंदर की साइड को ऐसे, तो इसमें कौन सी आकृति आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो देख लेते हैं। आप मुझे ये बताइए, अगर ये आर को हम ऊपर की तरफ को मोड़ेंगे तो आर उल्टा हो जाएगा। अगर एक पेपर आपके पास ये है, ठीक है, <clears throat> उसमें ए ऐसे लिखा है, अगर क्योंकि ए समझ में आ जाएगा ना एकदम से, तो इसको अगर मैं उल्टा कर दूं तो ए ऐसे हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, क्योंकि इसको मैं उठा के ऐसे मोड़ूंगा ऊपर की साइड को तो ए ऊपर को हो जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, आर जब ऊपर जाएगा तो उल्टा हो जाएगा, तो आर देखिए किस में उल्टा है। अब जैसे ऑप्शन है यहाँ पे हटाते हुए करेंगे, ठीक है, जैसे ये वाला आंसर कभी नहीं बन सकता क्योंकि आर इस साइड है उस साइड तो नहीं जाएगा, आर इसमें सीधा है ये भी आंसर नहीं बन सकता है। अब आर या तो ये या फिर ये, दो आपके सामने है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगर आर का ये वाला हिस्सा बाहर को है तो यहाँ पे ये वाला हिस्सा इसका अंदर को चला गया, यानी कि आर किस तरीके से बन रहा है, सॉरी ये आपका आर बन रहा है कुछ भी, ठीक है। ये मेरी ड्राइंग बहुत ख़राब है, बट आप समझिए कि आर का हिस्सा अगर आप ऊपर को उठाएंगे तो ये आर इस तरीके से ही उल्टा बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन और एट है, इन दोनों में आपको बताना है कि भिन्न कौन सा है। तो अगर मैं सेवन क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन एक यानी कि वन टू थ्री फोर में से आपको एक भिन्न दिखाई देगा, यानी कि इनमें से अलग कौन सा है, ओड वन आउट आपको निकालना है। तो इसमें देखिए अगर फोर ट्वेंटी फाइव और आपका छः सौ पच्चीस को मैं देखूँ तो ये सभी स्क्वायर है। किसका स्क्वायर है? ये दो का स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर है और ये पच्चीस का स्क्वायर है। बट वन फोर्टी सिक्स किसी का भी स्क्वायर नहीं होता है, तो इसका मतलब यही आपका भिन्न हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, अब इसमें देखिए one fifty seven, five hundred eighty one, six hundred ninety eight और सेवन हंड्रेड एट्टी फोर आपका लिखा है। इसमें भिन्न कौन सा होगा? अगर इसमें मैं भिन्न की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे आपका भिन्न हो जाएगा सिक्स नाइन्टी एट। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ सात से तो फिफ्टी वन टाइम जाएगा, इसको भी सात से डिवाइड करूँ तो ये भी डिवाइड हो जाएगा, इसको भी सात से डिवाइड करूँ तो ये भी डिवाइड हो जाएगा, बट सिक्स नाइन्टी एट जो है वो आपका सेवन से कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी आपके साथ से डिवाइड हो जाएंगे, तो इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन भी बिल्कुल वैसा ही है जैसे ऊपर हमने चेक किया था, वो सभी नंबर जो थे वो सेवन से डिवाइड हो रहे थे। अब की बार ये सभी नंबर, इसको मैं डिवाइड करूंगा इलेवन से तो ये ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। फोर एट्टी एट को मैं डिवाइड करूंगा ग्यारह से तो ये भी डिवाइड आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको डिवाइड करूँगा ग्यारह से तो ये भी हो जाएगा। अब ये जो है फाइव फोर सिक्स टू ये ग्यारह से कंप्लीट डिवाइड नहीं होगा। देखिए कंप्लीट डिवाइड का मतलब होता है जिसमें रिमाइंडर आपका जीरो बचता है। तो इसको मैं डिवाइड करूँगा तो इसमें भी रिमाइंडर जीरो रहेगा, इसमें भी रिमाइंडर जीरो रहेगा, इसमें भी रिमाइंडर जीरो रहेगा, बट ये वाला जो है आपका इसमें रिमाइंडर जीरो नहीं रहेगा, तो यही आपका भिन्न हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, और अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप नए हैं और अगर आपने चैनल के साथ में नहीं जुड़े हैं तो अपने चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी बोलिए, उनको भी यहाँ पे पढ़ने के लिए ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं पीडीएफ डाउनलोड करना किसी भी वीडियो का तो टेलीग्राम पे जाके टॉपिक स्टडी सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी। फेसबुक इंस्टाग्राम पे आप टॉपिक स्टडी को फॉलो कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम और फेसबुक की आईडी के मेरे लिंक ये है, आप यहाँ पे जाके भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।